Hi everyone, welcome back to my channel, आज के वीडियो में हम जानेंगे चंद्रा नाम का मतलब चंद्रा नाम का मतलब चांद होता है, अपने बच्चे को चंद्रा नाम देने से पहले उसका अर्थ जान लेंगे तो इस से आपके शिशु का जीवन सवर सकता है चंद्रा नाम रखने से आपका बच्चा भी इस नाम के मतलब की तरह व्यवहार करने लगता है आपको बता दें कि अपने शिशु को चंद्रा नाम देकर आप उसके जीवन में सकरात्मक संभाम नाम को वढ़ा सकते है वेदों में भी ये बात कही कहिए कि शिशु को चंद्रा नाम देने से पहले माता पिता को इसके पूरी जानकारी लेनी चाहिए चंद्रा नाम का अर्ध्याने की चांद का असर आप इनके सभाव में भी साफ देख सकते है आई आगे देखते चंद्रा नाम की राशी आपके सेवन से तौबा कर लेनी चाहिए इन चंद्रानाम के लड़कों में गाठी आची उमर पैरों की उंगलियों से जोड़े रोग और नाग संबंदी समस्या होने का ही संभावना रहती है चंद्रानाम के लड़के दूसरे चंद्रानाम के लड़कों की खुशी में खुश, दुख में दुखी होने वाले होते हैं इस चंद्रानाम के लड़कों के सुभाव में देख वहाल करना और दयालूपन बच्पन से ही देखने को मिलता है आईए आगे दिखते चंद्रा नाम का शुर्ब अंग यदि आपका नाम चंद्रा है तो आपका ग्रह स्वामी प्रिहस्पति और शुर्ब अंग तीन होएं इस अंग वाले व्यक्ति आसानी से दूसरों के लिए आकरशक का केंडर बन सकते हैं इसलिए इन्हें लोग प्रियता भी खोब मिलती है चंद्रा नाम वाले व्यक्ति से मेदारियों से पीछे नहीं हटते इनकी खास बात यह होती है कि ये कुछ नियमों और सिधानतों के साथ अनुशाशनात्मक जीवन व्यतीत करते है चंद्रा नाम के लोगों का स्वभाव हटीला और जिद्दी होता है और इनके दुश्मन भी संख्या दुश्मनों की शंके दोस्त से अधीक होती है इस अंख वाले लोगों को सेहत वैसे तो अच्छा होता है लेकिन इन्हें डाइबटीस होने की आशंका रहती है आई आगे लिखते हैं चंद्रा नाम की व्यक्ति का व्यक्तित हुआ चंद्रा नाम की राशी मीन है चंद्रा नाम के लोग अध्यात्म को पसंद करते हैं चंद्रा नाम के लोग खुद को शांती प्रादान करने का प्रयास करते रहते हैं इस नाम वारे लोग मुश्किलों में भी शान रहना पसंद करते हैं क्योंकि ये सुभाव से शान्ती प्रिय होते हैं कलेश वविवादों से चंद्रानाम के लोग दूर ही रहते हैं जन्रा नाम के लोग चाहते हैं कि इन्फो विचारों को उचितमान समान मिलना चाहिए तो आज के वीडियो में इतना ही थैंक यू सो मिच फॉर वाचिंग माय वीडियो